बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी, ये कहानी अतीक अहमद पर बिल्कुल फिट बैठती है। नमस्कार, मैं हूं आशीष धनगर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल the Ahilya Dastak. साथियों, बहुत बड़ी खबर सामने निकल कर आई है। अतीक अहमद के बेटे असद को उत्तर प्रदेश की पुलिस ने गिरा दिया है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। उत-, अतीक अहमद, जिसका नाम सुनकर के पूरे प्रयागराज में खलबली मच जाती थी, पूरा उत्तर प्रदेश जिससे थर थर कांपता था, एक ऐसा दौर था अतीक अहमद का। लेकिन आज का दौर वो है जब अपनी रहम की भीख वो उत्तर प्रदेश सरकार से मांग रहा है। आज वो बस में खड़ा होकर के कहता है कि मुझे मिट्टी में तो पहले ही मिला दिया गया, अब तो केवल रगड़ा जा रहा है। ये बोल हैं अतीक अहमद के। साथियों, आज की स्थिति अतीक अहमद की बद से बदतर होती दिखाई दे रही है। हाल फिलहाल में ही पुलिस ने अतीक अहमद के बेटे असद को मार गिराया है। आज उत्तर प्रदेश की पुलिस का ये दावा है कि अतीक अहमद का बेटा चंद दिनों भी नहीं टिक पाया और ये अतीक वही है जिसने पूरे उत्तर प्रदेश में कभी भूचाल ला दिया था। सपा की सरकार में तूती बोलती थी। वही अतीक अहमद है जिसके पास न जाने कितने ठेके हुआ करते थे और पूरी ताकत पे ठेके लिया करता था। ऐसी तमाम वारदातों को पल भर में अंजाम दे दिया करता था। कभी इसके बोल हुआ करते थे मीडिया पर कि मैं दंगल फिल्म देखने में नहीं, सीधे दंगल करने में विश्वास रखता हूँ। ये वही अतीक अहमद है जिससे पूरा उत्तर प्रदेश कभी कांपा करता था। मुस्लिम समाज का सबसे उभरता हुआ सितारे के रूप में अतीक अहमद ने कभी अपनी उत्तर प्रदेश के अंदर राजनीतिक धमक बनाई थी, लेकिन आज, आज उसकी हर चीज़ मिट्टी में मिला दी जा रही है। धीरे धीरे करके उसका सारा खेल खत्म कर दिया जा रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री जी का ये दावा है कि ऐसे खूंखार अपराधी और अपराधियों की पूरी गैंग को मिट्टी में मिलाने का काम उत्तर प्रदेश की सरकार करेगी। लेकिन आज, आज ये पूरा दिखता हुआ दिखाई दे रहा है, आज ये पूरा होता हुआ दिखाई दे रहा है। आज केवल होता हुआ नहीं बल्कि इस पूरे घटनाक्रम से पूरा समाज खुश है, आज पूरा प्रयागराज खुश है, आज पूरा देश खुश है, आज पूरा उत्तर प्रदेश खुश है। और वहीं प्रयागराज में कहीं ना कहीं जहां इससे लोग थर-थर कांपा करते थे, इसके आतंक का अंत होने का इंतजार किया करते थे, वो घड़ी अब धीरे-धीरे लोगों के पास आ रही है, लोगों के नज़दीक आ रही है। साथियों, आज, आज का दिन कहीं ना कहीं उन लोगों के लिए बहुत शुभ है जिन्होंने अपना बेटा खोया, जिन्होंने अपना भाई खोया। मैं बात कर रहा हूं UMESH PAL की। आज उनके परिवार को तसल्ली पड़ी होगी, आज उनके दिल को तसल्ली पड़ी होगी।
साथियों, सबसे बड़ी खबर जो निकल के आई है वो अतीक अहमद के बेटे असद और अतीक अहमद के सबसे बड़े शूटर गुलाम को उत्तर प्रदेश की पुलिस ने एनकाउंटर में ढेर कर दिया, जिस पे पाँच-पाँच लाख रुपए का इनाम घोषित था। ये लोग वो हैं जो सदियों से इस तरह की घटनाओं को अंजाम देते चले आए। अतीक अहमद वही शख्स है जिसने प्रयागराज के विधायक को दिन दहाड़े गोलियों से भून दिया था। वो पल कभी भुलाए नहीं जा सकते उत्तर प्रदेश के अंदर। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज की शहर पश्चिमी विधानसभा से राजू पाल विधायक हुआ करते थे। बसपा की सरकार में वो विधायक हुआ करते थे और उस समय मौजूदा सरकार उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार हुआ करती थी। समाजवादी की समाजवादी पार्टी की सरकार में अतीक अहमद की तूती बोला करती थी और उसी का फायदा उठा करके उसने पूरे विधायक को अपने पैरों तले रौंद दिया था। आज वही अतीक अहमद जब अपनी रहम की भीख मांग रहा है, अपनी जान की भीख मांग रहा है, तो पूरा देश उसको देख करके हैरान पड़ गया है। विशेषकर प्रयागराज के रहने वाले लोगों को उसके आतंक का अंदाजा होगा। साथियों, आज इसके आतंक का अंदाजा अब खत्म होने लगा है। आज इसका आतंक सारा ढेर होने लगा है। मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो, एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।